नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, फिटनेस को रखना है बरकरार तो डीप फ्राई चीज़ों को कहें नो। जी हाँ, ये बहुत ज़रूरी है। आमतौर पर लोगों को डीप फ्राई चीज़ों में ही स्वाद आता है, लेकिन डीप फ्राई चीज़ें हमारे स्वास्थ्य के लिए सबसे ज़्यादा ख़तरनाक होती हैं। फ्रेंच फ्राइज अधिकतर लोगों की पसंद होती हैं, जबकि इन्हें तेल में तल कर तैयार किया जाता है। इससे आपकी पसंदीदा साइड डिश एक्स्ट्रा फैट और कैलोरी दे सकती हैं आपके शरीर को। ये अगर इसे बेक करके खाएंगे तो 100 ग्राम फ्राइज में 300 कैलोरीज तक कम कर सकते हैं। इसके लिए आलू को ऑलिव ऑयल से ग्रीस या टॉस करें। उसके बाद बेकिंग शीट पर इन्हें 400 डिग्री सेल्सियस के तापमान पर करीब 45 मिनट के लिए बेक करें। इससे आपको टेस्टी, हेल्दी और क्रिस्पी फ्राइज मिल सकेंगे। नमक को कहें ना। जी हाँ, नमक की जगह आप फ्लेवर के लिए दूसरी चीज़ों का इस्तेमाल करके एक्स्ट्रा सोडियम को कम कर सकते हैं। फ्लेवर्ड फ्राइज के लिए अदरक, लहसुन, जीरा, पेप्रिका, थाइम और रोज़मेरी से कोट कर नया स्वाद तैयार किया जा सकता है। इन चटपटे मसालों से बचना चाहते हैं तो कुछ मीठे मसाले जैसे दालचीनी और जायफल की कोटिंग की जा सकती है। मीठे फ्राइज को करें ट्राई। जी हाँ, हाई फाइबर और विटामिन ए के लिए मेन इंग्रेडिएंट में आलू की जगह शकरकंद का इस्तेमाल किया जा सकता है। इससे आपको फ्रेंच फ्राइज में मिठास के लिए अलग से केचप यूज करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। केवल शकरकंद ही नहीं, शलजम और गाजर को भी आप ट्राई करके ज़रूर देखें। डीप हो ऐसी। जी हाँ, बाजार में मिलने वाले टोमेटो केचप की जगह घर में बनाई गई टमाटर की चटनी ज़्यादा हेल्दी ऑप्शन है। इससे आप शुगर लेवल को कंट्रोल कर सकते हैं। आपके पास ऑलिव ऑयल केचप का भी ऑप्शन है। इसके अलावा आप प्रोटीन बूस्ट के लिए मेयोनीज की जगह योगर्ट भी इस्तेमाल कर सकती हैं। इससे हेल्दी डिप तैयार की जा सकती है। मसालेदार तड़का। जी हाँ, अक्सर बाज़ार में हम स्वीट हनी पोटैटो या फ्राइज़ के ही मसालेदार स्टार्टर ऑर्डर करते हैं। घर में पोटैटो की जगह कच्चे केले या शकरकंद के बारीक पीसेज काटकर अलग रखें। केनेला या ऑलिव ऑयल से पीसेज में ब्रशिंग करें। उस पर उस पर आरेंगेनो, शहद, सोया सॉस, इटालियन हर्ब्स और चुटकी भर नमक डालकर एयर फ्रायर में रोस्ट कर लें। ये आपके लिए बेहद हेल्दी रहेगा। जी हाँ, आपका खाना भी हो जाएगा, यानी कि आपका जायका भी बन जाएगा और आपको नुकसान भी नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।